नमस्कार दोस्तों, महिलाओं के शरीर के इस अंग को जोर से दबाने से हो सकते हैं कई सारे लाभ। दोस्तों, मनुष्य के शरीर की संरचना बहुत ही जटिल है। इसके अंदर इतनी प्रणालियां काम करती है कि जिनके बारे में जानकर आप हैरान रह जाएंगे। हर एक अंग का विशेष कार्य होता है और हमें सेहतमंद रहने के लिए इन सभी अंगों को स्वस्थ रखना पड़ता है। अगर एक भी अंग खराब हो जाता है तो कई सारी प्रॉब्लम्स खड़ी हो जाती है। महिलाओं का शरीर पुरुषों की तुलना में थोड़ा अलग होता है। उनके अंदर कुछ ग्रंथियां अलग प्रकार का रस छोड़ती है जो पुरुषों में पाया नहीं जाता। आजकल कम उम्र में ही मनुष्य जल्दी बीमार पड़ जाते हैं और कई प्रकार की बीमारियों से घिर जाते हैं, जैसे कि मोटापा, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज इत्यादि। लेकिन क्या आप जानते हैं हमारे शरीर में कुछ ऐसे प्रेशर पॉइंट्स होते हैं जिन्हें दबाने से हम कई तरह की बीमारियों से बड़ी आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। साथ ही इससे आप अपनी स्मरण शक्ति को बढ़ा सकते हैं। अगर बाल झड़ने की समस्या है तो उसे भी रोकने के लिए शरीर में प्रेशर पॉइंट्स होते हैं। तो आइए आपको बताते हैं शरीर के किन अंगों को दबाना फायदेमंद होता है। आजकल व्यक्ति बाल झड़ने के कारण चिंता में रहता है, साथ ही बालों का सफेद होना यह भी उनकी चिंता का कारण हो सकता है और इसी स्ट्रेस के कारण वो अपने काम में मन नहीं लगा पाते और जिस कारण उनकी जिंदगी एक ही जगह पर रुक जाती है। इसलिए अगर आप अपनी बालों की समस्या से छुटकारा पाना चाहते हैं तो आप अपने दोनों हाथों के नाखूनों को रगड़े। ये उपाय आपको रोज सुबह पाँच मिनट तक करना है और दोपहर को पाँच मिनट तक करना है। इस उपाय को Acupressure भी कहते हैं। और दूसरा उपाय ये है कि आप अपने अंगूठे के चारों तरफ मसाज करें। ये उपाय आप सुबह शाम करें, इससे आपको बहुत ही अच्छा परिणाम मिलेगा। और अगर आप शैम्पू का इस्तेमाल करते हैं तो इसका इस्तेमाल करना बंद कर दीजिए, क्योंकि शैम्पू में हानिकारक केमिकल होती है और खुशबू वाले तेल भी लगाना बंद कर दीजिए। कान। दोस्तों, आपके कान में एक बहुत ही खास प्रकार का प्रेशर पॉइंट होता है। जो लोग बढ़ते वजन अथवा मोटापे से परेशान है और कई सारे उपाय करने के बावजूद भी अपना वजन कम नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको बता दें कि आपके कान में मौजूद प्रेशर पॉइंट आपको वजन घटाने में काफी हद तक मदद कर सकता है। आपको आपके कान के मासल फ्लैप को तीन मिनट तक दबाकर रखना है। इससे आपकी भूख शांत हो जाएगी और इससे आपका वजन कम करने में आपको मदद मिलेगी। घुटने। दोस्तों, आपके घुटनों में भी प्रेशर पॉइंट्स होते हैं जो आपको सेहतमंद रखने के लिए काफी हद तक मदद कर सकते हैं। इस प्रेशर पॉइंट को आप दबाकर अपना वजन भी कम कर सकते हैं, लेकिन इसे करने के लिए आपको किसी की मदद लेनी पड़ेगी। आपको आपके घुटने के पिछले हिस्से के मसल्स पर मसाज करनी होगी। अगर आप हर रोज एक मिनट तक मसाज करेंगी तो इससे आपकी पचन क्रिया में काफी सुधार आएगा और इससे आपका वजन भी नहीं बढ़ेगा। नाभि। विशेष तौर पर नाभि के प्रेशर पॉइंट महिलाओं में कारगर होते हैं। महिलाएं अपने पति की सहायता से इस प्रेशर पॉइंट को अवश्य दबाएं, इससे उनका वजन कम होने में मदद मिलेगी। आपको नाभि के दाहिने ओर के प्रेशर पॉइंट्स को दबाना होगा और इसके साथ ही पिंडली को भी दबाएं। अगर आप नियमित रूप से ऐसा करेंगे तो इससे आपके पाचन तंत्र में काफी बदलाव आने लगता है और इससे आपको आपका वजन कम करने में मदद मिल जाती है। कोहनी।
आपकी कोहनी के क्रीज वाले हिस्से को दबाने से आप अपना वजन कम कर सकते हैं। आपको रोजाना एक हाथ की मदद से आपके दूसरे हाथ की कोहनी के प्रेशर पॉइंट्स को पाँच मिनट तक दबाना है। ऐसा करने से आपकी पचन क्रिया सही बनी रहती है और आपका वजन भी नहीं बढ़ता। तलवे और हथेलियां, आपके हथेली और तलवों पर भी वजन कंट्रोल करने के लिए प्रेशर पॉइंट दिया गया है। आपको आपके हथेली के उभरे हुए हिस्से को अंगूठे की मदद से दबाना है। ऐसा आपको दो मिनट तक लगातार करते रहना है। आप आपके पैरों के साथ भी ऐसा कर सकते हैं। आपके तलवे के बीच वाले हिस्से को दबाने से आपका वजन कम होता है। वैसे तो हाथ में कई प्रकार के प्रेशर पॉइंट्स होते हैं, इनके बारे में हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। इन प्रेशर पॉइंट्स को दबाने से आपकी स्मरण शक्ति बढ़ सकती है, साथ ही आप अपना स्ट्रेस भी कम कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे वो शरीर के अंग जिन्हें जोर से दबाने से व्यक्ति की सेहत में काफी हद तक सुधार आ सकता है। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। ऐसी महत्वपूर्ण और रहस्यमयी जानकारी वाले वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।